गाइस तो आज की video में मैं आपको इंस्टाग्राम के न्यू अपडेट यानी कि गाइस जो digital collectibles जो ऑप्शन आया है, मतलब न्यू अपडेट आया है, उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ गाइस कि कैसे आपको उसको यूज़ करना है, किसके लिए है गाइस, वो हमारे लिए है या किसी अदर के लिए है, सारी जानकारी जो है मैं आपको इसी video में और फुल इन्फॉर्मेशन जो है गाइस देने वाला हूं। तो वीडियो को आपको शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहना है। तो चलिए गाइस विदाउट वेस्टिंग टाइम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस सबसे पहले आपको अगर अपने जो इंस्टाग्राम के न्यू अपडेट यानी कि डिजिटल कलेक्शन के बारे में जानना है तो आपको अपनी इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। गाइस कैसे डिजिटल कलेक्शन होने वाला है, ये किसके लिए है, इसमें हमको क्या बेनिफिट मिलते हैं, तो गाइस इसका मैं साफ साफ जवाब दे देता हूँ कि जो इंस्टाग्राम के न्यू फीचर यानी गाइस डिजिटल कलेक्शन है वो एनएफटी के एनएफटी से रिलेटेड है। आपको थ्री लाइंस पर जाना है गाइस और यहाँ पर आप देखते हो digital collectibles जो ऑप्शन हमें यहाँ पर शो कर रहा है, यही गाइस इंस्टाग्राम का न्यू अपडेट है। अगर ये digital collectibles आपके ऑप्शन में मतलब आपकी जो इंस्टाग्राम में आपको शो नहीं कर रहा है तो आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पर जाना है और अपनी इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को न्यू अपडेट के अंदर में अपडेट कर लेना है, तभी आपको जो इंस्टाग्राम कलेक्टिबल्स है वो ऑप्शन देखने को मिलेगा, ये digital collectibles. तो गाइस इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि जो digital collectibles है वो उन यूज़र्स के लिए हैं जो आर्ट जानते हैं, कला जानते हैं, यानी गाइस Picture को बनाने में और उसको अपलोड करने में। गाइस अगर आप भी इसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप इससे भी मतलब अपनी जो फ़ोटो और वीडियो है उसको अपलोड करके, यानी कि गाइस कुछ ऐसी फ़ोटो और वीडियो जो कुछ हटके हो और लोगों को पसंद आए, ताकि वो आपकी फ़ोटो और वीडियो को बाय करे और आपकी उससे अर्निंग हो। आप भी गाइस किसी की अगर आपकी फ़ोटो और वीडियो आपको पसंद आती है उनकी, तो आप उनको भी बाय कर सकते हो अपनी जो digital collectibles है एनएफटी से रिलेटेड। तो गाइस कुछ इस प्रकार से होने वाला है ये, और ये कैसा दिखने वाला है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखते हो गाइस कि ये एक भाई की जो यहाँ पर इन्होंने digital collectibles को ऑन कर रखा है। तो आप यहाँ पर देखते हो कुछ ये वाला फ्यूचर है गाइस, यहाँ पर जो डिजिटल कलेक्शन का कुछ आपको कुछ ऐसा ही ऑप्शन आपको जब आप इसको ऑन कर दोगे और कुछ पिक्चर्स इसमें सेंड करोगे मतलब अपलोड करोगे, तो जैसे कि इन्होंने यहाँ पर ये चार Picture यहाँ पर अपलोड कर रखी है। आप यहाँ पर देखते हो ये आर्ट है गाइस, कुछ इस तरह की पिक्चर्स जो किसी ने ना बनाई हो और वो सिर्फ आपकी ही हो, जो लोगों को इंटरेस्टिंग लगे ताकि वो आपकी पिक्चर्स को बाय कर सके। तो गाइस ये कुछ ऐसा ऑप्शन होने वाला है और मैं आपको दिखा देता हूँ पोस्ट पर ये कुछ ऐसा दिखने वाला है, मतलब ये यहाँ पर आपको शो होंगे। लेकिन गाइस यहाँ पर आप देखते हो ये digital collectibles वाला नया ऑप्शन होगा, यहाँ से आप इसको बाय कर सकते हो। तो गाइस कुछ ऐसा ही digital collectibles ऑप्शन होने वाला है। अभी मैं आपको वापस से इंस्टाग्राम पर बैक लेके चला जाता हूँ गाइस, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये वाला अपडेट है। अगर गाइस आप इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हो, जैसे कि आप इससे जुड़ना चाहते हो digital collectibles से, तो आपको सिंपली गाइस करना क्या है कि आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद में गाइस आपको हेल्प वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको क्या करना है कि मोनेटाइजेशन हेल्प वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आने के बाद में गाइस एक ऑप्शन हमें यहाँ पर देखने को मिल चुका है कि digital collectibles.
यही ऑप्शन है गाइस, तो आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ लोडिंग लेगा यहाँ पर, और यहाँ पर आप देखते हो कि जो digital collectibles है उससे रिलेटेड जितने भी सवाल आपके मन में है गाइस, अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हो, यानी कि आप इससे जो है अर्निंग करना चाहते हो, इस पर पोस्ट अपलोड करना चाहते हो, तो सारी टर्म्स एंड कंडीशन गाइस, इनकी कुछ प्राइवेसी पॉलिसी भी है, तो यहाँ से आपके मन में जो भी सवाल है गाइस वो सभी उन्होंने यहाँ पर दिए हुए हैं। तो आप यहाँ पर इनको विस्तार से पढ़िए गाइस आप इसको, उसके बाद ही आपको digital collectibles को जो है ऑन करना है। और यहाँ पर गाइस आप देखते हो पूरी जो उन्होंने टर्म्स एंड कंडीशन दे रखी है और अकाउंट के बारे में दे रखा है, तो यहाँ से आपको पूरी को यहाँ पर रीड कर लेना है, तभी जो है आपको इसमें digital collectibles को ऑन करना है, यानी कि इसका यूज़ करना है। मैं यहाँ से इसको कट कर देता हूँ, बैक आ जाता हूँ गाइस। बैक आने के बाद में मैं अभी आपको दिखा देता हूँ गाइस कि आपको digital collectibles में जो है अकाउंट कैसे बनाना है। तो आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे गाइस तो आप यहाँ पर देखते हो share digital collectibles with followers and fans. इसका मतलब ये है गाइस कि आप अपने जो digital collectibles है उसको अपने जो फॉलोअर्स है और आपके जो फैंस है उनके साथ शेयर कर सकते हो। यहाँ पर आप देखते हो connect a digital wallet to share your N F Ts, मतलब आपको इसमें एक वॉलेट को ऐड करना होगा जिसमें आपकी अर्निंग यानी कि आपकी फ़ोटो अगर कोई खरीदता है तो वो उसमें जो है उसका बैलेंस ऐड हो जाएगा। और अगर आप उसमें बैलेंस ऐड करके रखते हो गाइस तो जो है आप किसी की फ़ोटो बाय करोगे तो वो उससे जो है डेबिट हो जाएंगे। यहाँ पर इनकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होंगी गाइस। यहाँ पर आप देखते हो share your collection from multiple blockchains, कुछ ऐसा है securely connect digital wallet such as Trust Wallet and Rainbows. तो यहाँ पर आपको क्या करना है गाइस कि इसको रीड कर लेना है, उसके बाद में गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखते हो you control your digital collectibles, हम जो है उसको कंट्रोल भी कर सकते हैं। और गाइस एक इसमें खास बात यह है कि you can disconnect your digital wallet at any time, हम किसी भी वक्त अपने जो डिजिटल वॉलेट है उसको जो है डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर ये इन्होंने कुछ कम्युनिटी गाइडलाइंस दे रखी है, तो गाइस आपको इसको भी जो है रीड कर लेना है अगर आप इसमें जो digital collectibles है उसको चलाना चाहते हो और उससे पैसे को अर्न करना चाहते हो तो आपको सारी कम्युनिटी गाइडलाइंस को पढ़ लेना है गाइस, ताकि आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम ना आए। मैं यहाँ पर कंटिन्यू करता हूँ, हम वॉलेट को ऐड करना चाहते हैं गाइस। यहाँ पर आप सिलेक्ट ए वॉलेट, यहाँ पर गाइस उन्होंने लगभग पाँच वॉलेट हमें यहाँ पर दिए हुए हैं। इन पांचों वॉलेट में से हमें किसी पर भी ट्रस्ट होगा इस, यानी जो हमारे लिए बेटर हो आप उसको चूज़ कीजिए और यहाँ पर आपको एक वॉलेट को क्रिएट कर लेना है। अगर आप यहाँ पर ये करोगे इसके I don't see my wallet listed, मतलब जो है इस लिस्ट में मेरे वॉलेट जो नहीं है, तो यहाँ पर इन्होंने इसके अलावा गाइस और ऑप्शन ही नहीं है। यहाँ पर आप देखते हो currently we only support this wallets on mobile, यही कुछ ऑप्शन है।
जो इसमें सपोर्ट करते हैं गाइस। तो आपको क्या करना है, जैसे कि मैं यहाँ पे ट्रस्ट वॉलेट ले लेता हूँ गाइस, मैं इस पर जो है अपना जो अकाउंट है वो क्रिएट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं कंटिन्यू एंड एग्री वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप देखते हो मैंने यहाँ पर एक ऐप इंस्टॉल कर रखी है। सबसे पहले तो आपको अपनी जो ट्रस्ट वॉलेट है यानी कि इस एप्लीकेशन को अगर आप उन पाँचों में से किसी को भी चलाना चाहते हो गाइस, उसमें अपने वॉलेट को ऐड करना चाहते हो तो आपको सबसे पहले उसको प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर लेना है। अच्छी बात यह है गाइस कि ये पांचों की पांचों एप्लीकेशन शायद प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, तो आप इनको जो है डाउनलोड कर लेना है। मैंने यहाँ पर ट्रस्ट वॉलेट को डाउनलोड कर रखा है, यहाँ पर प्रोसेसिंग हो रही है, मैं थोड़ी देर वेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर गाइस सबसे पहले ये आपको यहाँ पर लोडिंग नहीं लेगा, तो आपको क्या करना है कि इंस्टाग्राम से बैक आना है। बैक आने के बाद में जो ट्रस्ट वॉलेट एप्लीकेशन है आपको उसमें एक अकाउंट जो है क्रिएट कर लेना है। तो मैं मेरा अकाउंट जो क्रिएट कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देखते हो इसकी प्राइवेट एंड सिक्योर आपको ये सारी को पढ़ लेना है। यहाँ पर आप देखते हो ये कुछ ऐसा है, आपको यहाँ पर क्रिएट एंड न्यू वॉलेट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ये पॉलिसी दी हुई है, आपको यहाँ पर रीड कर लेना है, आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। मैं यहाँ पर कंटिन्यू करता हूँ। कंटिन्यू करने के बाद में गाइस यहाँ पर हमारे सामने क्रिएट पासवर्ड करने की बोल रहा है। अगर आपके पास फिंगरप्रिंट वाला मोबाइल है तो आप फिंगरप्रिंट भी चूज़ कर सकते हो, लेकिन मेरे में फिंगरप्रिंट नहीं है तो मैं यहाँ पर जो है मेरे पासवर्ड है वो क्रिएट कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको कंफर्म पासवर्ड डालना है तो मैं कंफर्म पासवर्ड डाल देता हूँ। यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड डालने के बाद में आप यहाँ पर देखते हो बैकअप your wallet, यहाँ पर आपको जो सारी कंडीशन है इसको ऑन कर देना है और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर गाइस आपको करना क्या है कि your secret प्रास आपको यहाँ पर इसको सॉल्व करना होगा अगली वाली स्टेप में। तो आप इनको सबको नोट डाउन कर लीजिए या आपको इसको कॉपी कर लेना है। मैं गाइस जो है ये सीक्रेट प्रास को यहाँ पर हल कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी वेल डन लिखा कर आ गया है। अभी मैं यहाँ पे जैसे डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, हमारा वॉलेट है गाइस वो जो क्रिएट हो रहा है। यहाँ पर आप देखते हो ट्रस्ट वॉलेट यहाँ पर दोबारा से ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देखते हो यहाँ पर रीड मोर कर सकते हो, नहीं तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है। Your wallet was successfully created, done कर देना है। यहाँ पर आप इसको अगर पुश नोटिफिकेशन को इनेबल करना चाहो तो इनेबल कर सकते हो। मैं यहाँ पर इसको कट कर देता हूँ। यहाँ पर आप देखते हो इसकी यहाँ पर आप बिटकॉइन किसी में भी यहाँ पर खरीद सकते हो और यहाँ से सेल भी कर सकते हो। लेकिन हमारा वॉलेट है गाइस जो क्रिएट हो चुका है। अभी हमको दोबारा से इंस्टाग्राम एप्लीकेशन पर जाना है। यहाँ पर आप देखते हो इसकी मेरा ट्रस्ट वॉलेट जो मैंने वहाँ पर क्रिएट कर लिया है। अभी यहाँ पर ट्रस्ट वॉलेट पर टिक करके मैं यहाँ पर कंटिन्यू एंड एग्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। ट्रस्ट वॉलेट यहाँ पर लोड हो जाएगा और ऑटोमेटिक यहाँ से जो है वो हम उसमें लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पर आपको पासकोड डालना है जो मैंने क्रिएट किए थे, तो मैं यहाँ पर पासवर्ड जो है इंटर कर देता हूँ। पासकोड इंटर करने के बाद में हमारा जो ट्रस्ट वॉलेट है वो यहाँ पर दिख रहा है, शो हो रहा है। यहाँ पर आप देखते हो Instagram want to connect your wallet, यहाँ पर आपको कनेक्ट पर क्लिक करना है। कनेक्ट होने के बाद में यहाँ पर आपके सामने थोड़ा सा लोडिंग लेगा। यहाँ पर आपको ओपन ट्रस्ट वॉलेट पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई होगा गाइस। यहाँ पर यहाँ पर आप देखते हो सिग्नेचर रिक्वेस्ट, यहाँ पर क्या करना है गाइस आपकी आपको यहाँ पर साइन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप साइन वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करोगे पासवर्ड दर्ज करना है आपको दोबारा से।
पासवर्ड दर्ज करने के बाद में गाइस आप यहाँ पर साइन पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको दोबारा से पासवर्ड डालना है। यहाँ पर गाइस कुछ प्रोसेस हो सकती है तो आपको दो तीन बार में क्लिक कर लेना है। यहाँ पर मेरा जो अकाउंट है यहाँ पर आप देख सकते हो वॉलेट कनेक्टेड, मैं यहाँ पर ओके कर देता हूँ। यहाँ पर आप देखते हो जीरो कलेक्टिबल्स, मतलब यहाँ पर मैंने अभी जीरो पोस्ट कर रखी है, कुछ पोस्ट नहीं की है। तो यहाँ से आपको बैक आ जाना है। मतलब गाइस हमारा जो इंस्टाग्राम अकाउंट है उसमें मेरा जो digital collectibles है, इसमें मेरा जो वॉलेट है वो ऐड हो चुका है सक्सेसफुली। कुछ इस तरह से आप जो अपने वॉलेट को ऐड कर सकते हो। और यहाँ पर आप देखते हो your wallet is empty, मतलब ये खाली है। और गाइस यहाँ से आप जाहिर है कि इसको डिस्कनेक्ट भी कर सकते हो और दूसरे वॉलेट को इसमें ऐड भी कर सकते हो। तो कमाल का फ्यूचर है गाइस, अगर आप इसको यूज़ करना चाहो तो आपको इसकी टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ लेना है। टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ने के बाद ही आप इसको जो इनेबल कीजिए, वरना आप इसको डिसेबल भी कर सकते हो। लेकिन गाइस आशा करता हूँ कि आप जो है काफ़ी आसान तरीके से, मतलब वीडियो थोड़ा लंबा हो चुका है लेकिन फिर भी आप काफ़ी आसान तरीके से इसमें सीख गए होंगे कि आपको ये digital collectibles जो है किस किस किसके लिए है और किसके लिए नहीं है। जो गाइस डिजिटल यानी कि कला जानते हैं, आपको फ़ोटोग्राफी में अगर इंटरेस्ट है, आप जो कुछ फ़ोटो एडिटिंग में जानते हो तो आप यहाँ पे फ़ोटो वगैरह और वीडियो वगैरह को एडिट करके यानी कि कुछ बेस्ट बनाकर लोगों के लिए मतलब उसमें जो है इम्प्रेशंस डालकर आप जो उसको बाय करवा सकते हो गाइस, उसको ख़रीदवा सकते हो और यहाँ से आप बेच सकते हो और आप भी किसी की फ़ोटो और वीडियो को बाय कर सकते हो। आशा करता हूँ गाइस कि हमारी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी गाइस तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो गाइस तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस जरूर कर लीजिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।